असलाम अलेकम वारे मतुल्लाहिब बरकाते हो देसे संद असीम दुल्फिकार और आज की इस वीडियो में जैसे के मैं डेली बेसिस पर डिफरेंड प्राइविट और गेवर्मेंट कॉलेजिस के पेपर सॉल्फ कर रहा हूं अपने इस यूटूब पैनल के अंदर तो अभी के मैं बहरिया कोलेज कारसास का जो पेपर हुआ है तो उसको सॉल्फ करने जा रहा हूं मॉर्निंग शिफ्ट का 2023 का और यह पेपर है सेकंड इंग्लिश का ठीक है कराची बोट से तो सबसे पहले इसके एमसी को सॉल्फ करेंगे तो फस्ट ए लॉर्ट टैनिसन वस टैनिसन ऑम क세요 पॉपण किस साल वह पैदा हुए तो 1809 में यह पैदा हुए चर्मिंद्र स्था इस प्र का से धा है एक क्डेकल पॉम है एक क्रैजिक पॉम है क्ट हुम्रस पॉम है एक awfully oldenड है झरिख एक यह ठीजंडी पॉम है तो यह लेजंड्य पॉम है एक टैन्डियो from this to this 10 dynasty ने किस एर से किस एर तर जह है वो चाइना के अंदर राज किया तो उन्होंने 618-2907 AD 608 से लेकर जह है वो 907 AD ता कि उन्होंने जह है वो चाइना में हकुमत की 10 dynasty तो यह reflections on the rear wickening east में लिखा होगा footnote के अंदर fourth if hopes were dupes then fears may be liars तो fears में भी liars, liars means false तो यह से not the circle not a village से लिए गया गया लाई ने fifth ते King Rudolph Elberg was imprisoned in उनको imprisoned कहा गया था, old castle में imprisoned किया गया था sixth a polytheist means believer in many gods जो बहुत सरे खुद आपर बिलीफ करे seventh a most of the other gave up, exhausted or climbed on the tree in dash park that is Franklin Park तो यह the day the dam broke जो देन स्थरबर की एक humor writing है तो उसके अंदर एक यह है वो यह तसकरा है कि बहुत सरे लोग जह है वो Franklin Park एक पार्क है Benjamin Franklin के नाम से Columbus City के अंदर उसके उपर चड़ गया तैकि वो जो डैम तूटने इसे जो पानी आएगा उससे बच सके एट थे 20 मिनट्स with Mrs. Oaken Tup is a dash 20 मिनट्स with Mrs. Oaken Tup क्या है तो एक melodrama है नाइन थे get off your horse and fight like a man इस वर्स को किस ने कहा था इसको रुपर्ट आफ हैंजू ने कहा था रजंडाइल को ठीक न, सॉरी रजंडाइल ने कहा था रुपर्ट को फेस तो फेस इन दा फॉरिस्ट ये जो चैप्टर इसके अंदर 10th in Greek mythology Ulysses is a dash Ulysses कौन थे एक hero था 11th थे था solitary पर belong to the highlands of Scotland 12th थे John Galsworthy received the Nobel Prize in Literature in the year John Galsworthy को Nobel Prize literature का कब मिला John Galsworthy जो writer है Act 3 of the silver box के 1932 में जए वो Nobel Prize से नावाजा गिया D option 13th है जोर independence will not be very difficult to preserve especially in the view of division of the rest of the world into two hostile blocks here, two hostile camps तो ये C option ये Bertrand Russell को चैप्टर रिफ्लेक्शन सांदार ये विकिनिंग इस से लिए गया MCQs है 14th है शोपेन होर वाज़ जर्मन देश वो एक जर्मन फिलोसोफर थे Arthur शोपेन होर एक pessimist फिलोसोफर थे इसका तर्सक्रा Albert Einstein ने अपने चप्र दबर्लाज़ सीट में किया 15th Einstein compares the one who does not seek them as serious to a snuffed out candle ये भी दबर्लाज़ सीट से है 16th the old and the new portions of castle were connected by drawbridge 17th your education has been more comprehensive than mine you write it the speaker is what कि तुमारी तालीम मुझसे जादा comprehensive है तुम इसको लिखो ये speaker कौन है प्रिंशिस फिलेविया, मैटम डीक मुमेन फिर्ट्स, रजन डाइल तो ये I think so के ये रजन डाइल ही होगा जिसने ऐसा speak किया होगा चुकि शायद उसके उंगली में न चोट लग गई थी तो वो लिखना नहीं चाहरा था फिर मतलब उसके राइटिंग सही नहीं थी उसके राइटिंग इंग रडॉल्फ से नहीं मिलती थी तो उसने शायद कहा होगा किसी और से कि तुम लिख दो मेरे बस मतले में वरना इससा भी हो सकता है राइटिंग के थुरू वो पकड़ा जाता है यह मेरे गैस है कि यह रजर्ण डाइल इसके अंदर होगा यह एक लाइन है मतलब आप नॉविल तो जाट से बाद बहुत बड़ी सारी लाइंस नहीं पता हो सकते हैं जैसे गैस लगा सकते हैं एटीन थे जोहान इस दा गेम कीपर अफ ड्यूक माइकल नाइंटीन थे इन नॉविल दे प्रिजर अफ देंडा जेकब स्लेटर वस अच्छिली अप पाई ट्वेंटी ब्लैक माइकल वस किल बाई रुपर्ट आफ हैंजू चीक है तो यह हमसी क्यूस हो गए इसके बास अच घिसे अडाप्ट है एक तो एडाप्ट होता है इसको गोध लेना और अणिवह ऊप्तेस्स से निकला है मतलब अधी हो जाना किसे चीज का आधी हो जाना ऐसको कि present अब बना सकते है बर्थ B E R T H बर्थ आई थिंक के जो सोनी की जगह क्या सकते हैं जो ट्रेन वगज़ा में होती है और बी आई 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 आइ आइ बर्थ दो है वो तो इसके मतंद तो आप जानते हैं इसके मतंद बहुता है पैदाईश इसी तरह से कास्ट C A S T कास्ट कास्ट का मतलब होता है लगाना किसी चीज़ को और C A S T E कास्ट जो होता है या कास्ट के एक मतलब नशर करना भी हो सकता है नशर करना टली कास्ट जोसको हम कहते है और कास्ट इस कास्ट के मतलब होता है जात जात पात वगारा कंप्लीमेंट ठीक है इसके बाद next हमारे पास compliment है दो compliment होते है एक c o m p l e m e n t compliment होता है और एक i से होता है compliment तो यह जो compliment होता है इसके मतलब थारीफ है i से जब आएगा और यह compliment मतलब जो एक्स्टा कुछ चीज आपको तोफिक के तौर पर दी जारी है that is compliment जोड डी यू एल डूएल इस डूएल का मतलब था दोहरा और यह डी यू एल डूएल इसके मतलब था दी इूल मतलब था इसके मतलब लडाई ठीक है तो यह हमारे पास meanings होगे बाकि आप sentence खुछ बना ले इसके ठीक है बाकि यह हमारे पास resolve work है ठीक है to turn down मतलब मुस्तरित कर देना किसी चीज को मुस्तरित करना take after मतलब रूप लेना यह किसी का भेस लेना break out मतलब होता है फूट जाना बीमारी का फैलना बीमारी फैलना ठीक है फिफ्टेंथे राइड दे मेनिंग फ़एव फॉलेंग वर्ट्स फ्रेस इंसलारीटी इंसलारीटी यह हमारे पास जो वर्ड है इस वर्ड इस फ्रॉम रिफ्लेक्शन सौदरी विकिनिगीस्ट इंसलारीटी का मतलब बता इगनोर रहांस यह जहालत रूद लेसनस मतलब कुरूल्टी सफाकी वीडलिंग तो वीडलिंग का मतलब बताःख की चलना डक स्टाइल डक स्टाइल वॉकिंग फलाउंडर मतलब परिश खतम हो जाना जियो पाड़ी जियो पाड़ी मतलब रहते है डेंजर ब्लॉक मतलब यह पर ग्रूप इंपेड ठीक है इंपेड इंपेड के मतलब स्टॉप रोकना किसी चीज़ को ठीक है इसके बाद हमारे पास यह निरेशन है निरेशन करा आगे था हूँ फर्स्ट है विल्यू वाटर दे प्लांट्स प्लीज शी सेड तो शी requested अब यू है न ढ़िए प्लांट्स अब जेकली गोगए तो किसी सा को तो कहरी होगी तो शी requested him to sorry एक question है तो requested नहीं है चुके wheel से start हो रहे है तो she asked if he would water the plants यह तरह बनेगा ठीक है next I said to him I have written a novel का सटीब है जो simple बन जाएगा I told him that I had written a novel see teacher said to the students complete your work in time अभी advice है तो teacher advised the students to complete अब योर है ना तो योर तो देर हो जाएगा चुकि उनको कह रहे हैं second person है तो object system जोगा to complete their work on time next day the leader said alas I have lost the election तो हो जाएगा the leader exclaimed with sorrow चुकि अलास आगिया तो exclaimed with sorrow that he had lost the election next day she said to him what is your name तो ये एक interrogative है she asked him what his name was और लास में full stop passage देख लेते 10 marks का तो ये ये starting lines है ये starting paragraph है आपका इदे बढ़ लदे सीट का वे अलबर टानिस्टाइं तो बस question 3 और force solve कराओ give meanings of the following destinies means fates exert means supply लगाना bounder मतलब टाई बंदा होना welfare मतलब किसी की happiness ये खुशी next day parts of speech बताना है remind verb है myself एक pronoun है this will be positive pronoun sympathy एक noun है हम दरदी depend ये हमारा पर एक verb है first form है ठीक है मेटा तो this is all about the lecture of barrier college कारसास तो मेरे नाम है सर्णासीम जुल्फेकार आप मेरे YouTube चैनल देख रहे हैं अगर आप मेरे physical classes को join करना चाहते हैं तो ये मेरा WhatsApp नंबर है इसके तुरू आप मुझसे coordinate कर सकते हैं फिर को नोटस वेगर आपको required है किसी भी class के तो इस नंबर पर आप उससे contact करके PDF नोटस के आप उससे ले सकते हैं ठीक है तो बस ये चीज़ हैं बकि मैं class 9, 10, 1st year, 2nd year के physical classes भी दे रहता द्वाई इलिंग कोचिंग सेंटर के अंदर जो के जिसके campuses औरिंगे टॉन में, गुलशन एकबाल में, नौर्थ कराची में मौझूद हैं या फिर आप जो है वो WhatsApp के तुरू भी मुझसे जो है वो रापता कर सकते हैं ठीक है, thank you so much, अपना खायर रखेगा, अलाफिस